Hello guys, I hope you all are well. Guys आज हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 15। ये क्वेश्चन हमारा चैप्टर journal से class 11th, और ये क्वेश्चन आपको मिलेगा पेज नंबर 8.58 पर टी एस ग्रेवाल के लेटेस्ट एडिशन में, 24-25 एडिशन है टी एस ग्रेवाल हमारी बुक का, उसके पेज नंबर 8.58 पर मिलेगा। Let's start question number 15। देखो journal ledger में क्या है, हमें journal entries बनानी है यहाँ पे। <clears throat> तो क्या बोला है देखो, <clears throat> pass the necessary journal entries for the following transactions. Surekha started business with cash rupees 5 lakh. देखो बिजनेस में कैश आया, सुरेखा ने बिजनेस स्टार्ट किया। हमेशा याद रखें जब भी हम कोई journal entry करते हैं हम लोग करते हैं बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। हर एक journal entry business point of view से होती है, न कि ओनर के पॉइंट ऑफ व्यू से होती है, ठीक है। और साथ ही साथ जब नॉर्मली ओनर की बात आती है, अगर कोई ट्रांजैक्शन ओनर के साथ होता है तो कोई भी किसी भी journal entry में ओनर का नाम नहीं आता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे सुरेखा ने बिजनेस स्टार्ट किया, बिजनेस में कैश लेके आई, ठीक है। तो हमें क्या करना है, what we have to do is, business में कैश आ रहा है, debit what comes in, cash एक रियल अकाउंट है, so it is debit what comes in 5 lakhs, 5 lakhs is in the form of cash, ठीक है। Now who is investing, who is a giver of cash, Surekha. पर देखो पर्सनल अकाउंट का रूल क्या होता है, सुरेखा इज अ पर्सन, और पर्सनल अकाउंट का रूल होता है credit the giver, debit the receiver, credit the giver, ठीक है। अब हमें पैसा दे कौन रहा, हमें पैसा दे रही Surekha, she is a giver. <clears throat> तो हम यहाँ पे टू सुरेखा लिखना चाहेंगे, अगर रूल के हिसाब से चले तो टू सुरेखा लिखेंगे, बट यहाँ पे सुरेखा ओनर है और बिजनेस के बुक्स में ओनर का नाम कभी नहीं आता, तो हम क्या करेंगे, सुरेखा की जगह वर्ड लगाएँगे कैपिटल, टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। कैपिटल हमारी लाइबिलिटी बन जाती है, बिकॉज हमें बिजनेस को क्या करना है, ये पैसा कमाकर वापस देना है सुरेखा को, तो कैपिटल एक तरह की लाइबिलिटी, इंटरनल लाइबिलिटी कैपिटल। और कैपिटल एक तरह का रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट का मतलब है कि ये पर्सनल अकाउंट किसको रिप्रेजेंट करता है, ये पर्सनल अकाउंट ओनर को रिप्रेजेंट करता है। कैपिटल का मतलब है ओनर, ठीक है। तो देखो <clears throat> यहाँ पे हम लिखेंगे नरेशन में being cash introduced in the business या being capital introduced in the business, it would be rather better being capital introduced in the business, being capital introduced in the business, ये हो गया। <clears throat> Now next, bought goods from Goyal Sons for 3 lakh, paid half in cash. देखो हाफ तो क्रेडिट ट्रांजैक्शन है और हाफ कैश में पे किया, हमने गुड्स परचेज किए हैं गोयल सन से। देखो हमेशा याद रखो जब भी कोई क्रेडिट ट्रांजैक्शन होता है ना दोस्तों, ठीक है। तो क्रेडिट ट्रांजैक्शन होने का मतलब है पार्टी पिक्चर में आ जाती है। जिस पार्टी के साथ हमने क्रेडिट ट्रांजैक्शन किया है वो पार्टी अकाउंट हमारी बुक्स में आ जाएगा। अब पार्टी हमारे लिए क्या है? पार्टी हमारे लिए पर्सन है। Party is may be artificial person और पार्टी में बी नेचुरल पर्सन। तो जैसे ही कोई पर्सन पिक्चर में आया, कौन सा रूल अप्लाई हो जाएगा? पर्सनल अकाउंट का रूल अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम कैसे अप्लाई करेंगे देखो, सबसे पहले हमने गोयल सन से गुड्स परचेज किया, हम एंट्री करेंगे purchases account debit, purchases account <clears throat> debit, ठीक है। गुड्स परचेज किया, ये हमारा एक्सपेंस है। जब भी हम गुड्स परचेज करते हैं उसको एक्सपेंस मान के डेबिट करते हैं, और गुड्स नाम कभी नहीं आता, परचेजेस वर्ड यूज में आता हमेशा, ठीक है। तो purchases account debit 3 lakhs, cash जा रहा है, आधा कैश हमने पे कर दिया, तो यहाँ पे लिखेंगे to cash account, how much, 1,50,000 is going on, credit the giver, sorry, credit what goes out, cash जा रहा है हमारे यहाँ से। अब आधा पेमेंट अभी बाकी है, गोयल सन को हमें देना है, तो पार्टी पिक्चर में आ गई, और जैसे पार्टी पिक्चर में आई, पर्सन, पर्सनल अकाउंट पिक्चर में आ गया। पर्सनल अकाउंट का रूल क्या है? Credit the giver and debit the receiver. यहाँ पे गोयल सन हमारे लिए क्या है? यहाँ पे गोयल सन हमारे लिए गिवर है। गिवर कैसे? उसने हमें गुड्स दिया है, ठीक है, ही इज अ गिवर, तो credit the giver to Goyal son account. इसको क्रेडिट करने से हमारी लाइबिलिटी बन गया, ठीक है, ये हमारा क्रेडिटर है, तो गोयल सन हमारा क्रेडिटर बन गया कितने से? 1,50,000 से। अभी वो 1,50,000 हमसे माँगता है। सो बीइंग गुड्स परचेज्ड, ऐसा छोटा सा नरेशन लिख दो, बीइंग गुड्स परचेज्ड, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। Sold goods to Sonika for rupees 1 lakh, receive 60,000 immediately. यहाँ पे भी ऐसा ही हमने गुड्स बेचा, क्रेडिट में बेचा, सबसे इंपॉर्टेंट हमने इसको क्रेडिट में बेचा, ठीक है, तो पिक्चर में आ गई सोनिका, और थोड़ा बहुत कैश भी आया है, जैसे 1 लाख का गुड्स हमने बेचा तो 60,000 कैश आया है, ठीक है। हम एंट्री करेंगे cash account debit, debit what comes in, हमारे पास कितना कैश आ रहा है? हमारे पास 60,000 कैश आ रहा है, ठीक है, तो cash account debit that is 60,000, ठीक है। <clears throat> अब देखो गुड्स हमने सेल किए हैं 1 लाख के, हमारी इनकम है टू सेल्स, इनकम को क्रेडिट करेंगे, क्रेडिट और इनकम एंड गेन्स 1 लाख, ये क्रेडिट कर दिया हमने। अब 40,000 अभी भी हम सोनिका से मांगते हैं। जब भी कोई क्रेडिट ट्रांजेक्शन होता है पार्टी पिक्चर में आ जाती है, तो सोनिका हमारे लिए एक पार्टी है, वो पिक्चर में आ गई, पर्सनल अकाउंट का रूल अप्लाई होगा। हमने सोनिका को माल बेचा, शी इज ए रिसीवर, हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से वो रिसीवर है, तो डेबिट द रिसीवर, हम एंट्री करेंगे Sonika account debit, debit the receiver. कितना पैसा मांगते हैं हम अभी उससे? 40,000 रुपीज मांगते हैं। So this is entry for sales, इसमें क्रेडिट सेल और कैश सेल दोनों की आ गई, ठीक है। Being goods sold to Sonika, ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> Ten percent of the goods return by Sonika being defective. अब देखो सोनिका से हम फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड रुपीज मांगते हैं, सोनिका हमारी बुक्स में फोर्टी थाउजेंड डेबिट है, ठीक है, सोनिका अकाउंट हमारी बुक्स में डेबिट है फोर्टी थाउजेंड, और इसने ten percent goods return back कर दिए। टेन परसेंट कितना हो जाएगा, वन लाख का टेन परसेंट, तो वन लाख का टेन परसेंट कितना हो गया, टेन थाउजेंड। टेन थाउजेंड के गुड्स रिटर्न बैक कर दिए, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, वैसे भी हम सोनिका से फोर्टी थाउजेंड मांगते हैं, जब भी गुड्स रिटर्न बैक होते हैं सेल्स रिटर्न्स अकाउंट को डेबिट करते हैं, ठीक है। देखो कैसे, इसको कैसे समझेंगे, अगर आपने माल बेचा तो आपने सेल्स अकाउंट को क्रेडिट किया, ठीक है। अगर ये माल रिटर्न बैक आ गया तो सेल्स रिटर्न्स अकाउंट को डेबिट करेंगे, इसका ऑपोजिट हो जाएगा sales returns account debit. How much, ten thousand goods return back आ गए। <clears throat> सोनिका को क्रेडिट कर देंगे because she is a giver, उसने हमें माल वापस से भेजा है तो शी इज अ गिवर, तो to Sonika account credit the giver, to Sonika account ten thousand. अब देखो सोनिका को हमने यहाँ पे क्रेडिट कर दिया टेन थाउजेंड से, being goods return by Sonika, return by Sonika, ये एंट्री हो गई हमारी। अब देखो टेन थाउजेंड के गुड्स रिटर्न बैक हुए, सोनिका को हमने यहाँ पे क्रेडिट किया। देखो सोनिका हमारी बुक्स में डेबिट थी पहले फोर्टी थाउजेंड से, हमने उसको बाद में क्रेडिट कर दिया कितने से, टेन थाउजेंड से। तो अब देखो सोनिका अब हमारी बुक्स में नेट डेबिट कितनी है, थर्टी थाउजेंड, माइनस कर देंगे, फोर्टी में से टेन को माइनस कर देंगे, मतलब अभी सोनिका से हम तीस हजार रुपये मांगते हैं, पहले हम चालीस मांगते थे बट दस हजार के गुड्स रिटर्न बैक आ गए, तो हम उससे कितना मांगते हैं, हम उससे अब तीस हजार रुपये मांगते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखो <clears throat> paid to Goyalsons one lakh forty thousand in full settlement. देखो गोयलसन हमसे किस, हमसे गोयलसन कितना मांग रहा था, गोयलसन हमारा क्रेडिटर था वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से, वन लाख फिफ्टी तो हम पहले दे चुके थे, ठीक है, थ्री लाख के परचेज के अगेंस्ट में, और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और माँगता था। तो गोयलसन हमारा क्रेडिटर है कितने अमाउंट से, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से। देखो अब गोयलसन हमारा क्रेडिटर है ना, तो उसकी रेंज हमारी बुक्स में क्या है, उसका बैलेंस हमारी बुक्स में क्या है गोयलसन का, गोयलसन्स का बैलेंस है क्रेडिट, क्रेडिट कितना, one lakh fifty thousand credit है, मतलब वो हमारा क्रेडिटर है। देखो यहाँ पे आपने क्या किया, गोयलसन को क्रेडिट किया ना, ये देखो आप यहाँ पे गोयलसन को आपने क्रेडिट किया है, तो क्रेडिट किया है तो मतलब वो आपका क्रेडिटर है, ठीक है, क्रेडिट में उसका बैलेंस अभी भी क्रेडिट में पड़ा है क्योंकि आपने पहले क्रेडिट किया था। अब देखो जब हम गोयलसन का फुल सेटलमेंट पेमेंट कर रहे हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे टू कैश, ठीक है, to cash account one lakh forty nine thousand. हम फुल सेटलमेंट कर रहे हैं, वन लाख एक हज़ार रुपये में डिस्काउंट दे रहा है, और डिस्काउंट हमारी इनकम है, हम डिस्काउंट को क्या करेंगे, credit, credit all incomes and gains, तो टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट, ठीक है, इट इज वन थाउजेंड, वन थाउजेंड हो गया, सॉरी वन थाउजेंड, ठीक है। अब देखो हमने कैश दिया, हमने उसको लॉस भी दिया, हमारे लिए तो डिस्काउंट फायदा है पर उसके लिए तो लॉस है ना। तो हमने उसको लॉस भी दिया, हमने उसको कैश भी दिया, उसने रिसीव किया। Who is the receiver of cash? Goelson. तो और who is the receiver of loss? वो लॉस भी तो झेल रहा है, हालाँकि वो डिस्काउंट खुद ही दे रहा है, बट अगर देखा जाए अकाउंटिंग टर्म्स में तो लॉस झेल रहा है, ठीक है। तो who is the receiver of loss? Goelson. Who is the receiver of cash? Goelson. Debit the receiver. Goelson पे वैसे ही पर्सनल अकाउंट का रूल लगेगा, गोयलसन्स अकाउंट डेबिट, गोयलसन को डेबिट कर दो, कितने अमाउंट से? 1,50,000 से। वैसे भी फुल सेटलमेंट हो रहा है तो गोयलसन को पूरा डेबिट कर दो। अब देखो गोयलसन हमारी बुक्स में क्रेडिट था 1,50,000 से, उसे डेबिट कर दो 1,50,000 से। अब गोयलसन हमारी बुक्स में जीरो हो गया, क्योंकि जितना क्रेडिट था हमने उतना ही डेबिट कर दिया, जीरो हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं, amount due from Sonika is not receivable. देखो सोनिका से हम कितने मांगते थे, 40,000 हम मांगते थे, 10,000 के उसने गुड्स रिटर्न बैक किए, अभी हम उससे मांगते थे 30,000, ठीक है। अब सोनिका से हम 30,000 मांगते थे, सोनिका का पैसा नहीं आया, सोनिका हमारी बुक्स में थी डेबिट 30,000, ठीक है, वो इंसॉल्वेंट हो गई, उसने हमें 30,000 रुपये नहीं दिए, उसने 30,000 नहीं दिए बट उसने हमें लॉस दिया है। अब she is a giver of loss, credit the giver. Sonika को आप क्रेडिट कर दो, क्योंकि सोनिका की बुक्स में रिक्वायरमेंट नहीं है, उसका पैसा नहीं आएगा तो उसको क्रेडिट करके खत्म करो। She is a giver of loss of 30,000, credit the giver. और लॉस हमारे लिए क्या है, लॉस हमारा एक नॉमिनल अकाउंट है <clears throat> तो हम डेबिट कर देंगे, debit all expenses and losses. हम यहाँ पे उस नॉमिनल अकाउंट को क्या लिखेंगे, नाम बैड डेट्स, हम लिखेंगे bad debts account debit, debit the losses and expenses, 30,000 का डेबिट कर दिया, being, uh, being, uh, loss given by Sonika, ऐसा कुछ भी लिख सकते हो आप, गिवन बाय सोनिका, सोनिका ने हमें लॉस दिया, हमने एंट्री कर दी bad debts account debit to Sonika. Paid 15,000 rent, <clears throat> two third of the rent premises, two third of the premises occupied for own use. देखो <clears throat> हमने टोटल रेंट कितना दिया, 15,000। ये जो रेंट हमने पूरी एक प्रॉपर्टी का दिया है, इसमें टू थर्ड प्रॉपर्टी ओनर के खुद के पास है, तो 15,000 का टू थर्ड कितना होगा, 10,000। ये जो 10,000 का रेंट है ये पर्सनल यूज के लिए, क्योंकि वो ऑक्यूपाई कर रखी थी उसने पर्सनल यूज के लिए, ठीक है। और 5,000 जो रेंट दिया गया है, 5,000 रेंट दिया है ऑफिस यूज के लिए, ठीक है, बचा हुआ 5,000 ऑफिस यूज के लिए, 1/3, it is for office use. तो देखो हम क्या करेंगे, हमारे पास दो रास्ते हैं। <clears throat> पहले तो हम क्या करें, रेंट पे करें, एक एंट्री करते हैं, मैं आपको यहीं पे करके बता दूं, दो एंट्रीज है ना। पहले मैं एंट्री करता हूँ rent account debit 15,000 to cash 15,000, ठीक है। ये हमने रेंट को पूरा डेबिट कर दिया। अब देखो रेंट आपने पूरा डेबिट कर दिया 15,000 से, बट ये रेंट एक्सपेंस बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से किया आपने। ये जो रेंट है 15,000 का, <clears throat> इसमें से 10,000 रेंट है उसके पर्सनल के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो रेंट हमने डेबिट किया ना एक्सपेंस मान के, हम इसको ड्राइंग्स में कन्वर्ट कर देंगे। यहाँ पे एंट्री कर देंगे ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट, हम एक एंट्री करेंगे drawings account debit, drawings account debit 10,000, और जो रेंट डेबिट किया था उसकी जगह रेंट को क्रेडिट कर देंगे टू रेंट अकाउंट 10,000। ठीक है दोस्तों, ये तो होगी दो एंट्रीज दोस्तों। <clears throat> इन दोनों की हम कंबाइन एंट्री भी कर सकते हैं। 5,000 हमारा रेंट है बिजनेस के लिए, तो रेंट को एक्सपेंस मान के डेबिट कर दो, rent is an expense for us, debit all expenses and losses 5,000। और जो ड्राइंग्स करी पार्ट, अ, ओनर ने, वो ड्राइंग्स को डेबिट कर दो। ठीक है, कैपिटल को हम क्रेडिट करते हैं, ड्राइंग्स को डेबिट कर दो, drawings account debit 10,000 to cash. ये कंबाइन एंट्री होगी दोनों की एक साथ। 15,000 कैश जा रहा है तो 15,000 कैश कर दिया हमने। सो आई होप कि ये एंट्री समझ में आ गई होगी। मैंने कंबाइन एंट्री भी आपको बता दी है यहाँ पे, और मैंने इंडिविजुअल एंट्रीज भी बता दी है आपको, सिंगल एंट्रीज भी। ठीक है, सो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। आई होप कि हमने छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट सीखे होंगे इसमें अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन में मिलेंगे दोस्तों। Thank you, good bye.